हलो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है किसान बागवान चैनल पे तोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा जो हमारी देशी श्राब होती है इंगली श्राब होती है उससे हमारी फस्टों पर क्या फायदा होता है और उसका कितना इस्तमाल करना चाहिए किन-किन फस्टों में उनका यूज कर चुके है किसान भाई और उनके फाइदा हुआ है तो वीडियो में अन तक बने रहे वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं शराब के फाइदों की जो शराब की होती है शराब की स्प्रे की जाती है और इस से जो हमारी सबजिया है उनकी सेहत काफी अच्छी हो जाती है पौदे हरे बरे होने लगते है पुष्ट हो और पैदावार भी अधिक होती है और महंगे जो हमारे कीट नाशक द्वाईया है उनके मकाबले ये सुस्ता भी पड़ता है और ये जादा दिन तक एफेक्टिव नहीं रहता है जैसे कीट नाशक होते हो बहुत दिन तक रहते हैं और हमारी सिहत के लिए उनसे प्रभाव क्यांगें मिर्च हो गया लॉकी हो गया तुरई हो गयी बैंगन हो गया और अन्योहरी सबजिया हो गईगई गरने मेंगें मैं इसका काफी अच्छाρη जल्ठ रहा है धान में इसका अच्छा जल्ठ रहा है और जो सर्जियों के बाला पढने की शिकायत हमारे किसान भाईयों को रहती है पाला पढ जाता है और उसे पॉधा फसले है वो खराब होती है उसमें भी ये काफी ज्याधा है और देशी शराब का जब हम छिड़काव करते है तो उसके तीसे दिन से ही जो पौदे में पीला पन होता है वो दूर हो जाता है और उस पौदे का विकास होना शुरू हो जाता है और जितने भी मंडराने वाले कीट होते है मक्खी हो गई और जो भी कीट है वो सब खतम हो जाते है वैक्टिरिया भी इससे काफी हद तक खतम होते है फल बनने में भी जो फल बनना है उसमें भी यह हमारी मदद करता है और फल बनने से पहले जो फूल जड़ जाते है और फल नहीं बन पाता उसमें भी ये help करता है नए फूल और नए जो फल होते है उनको लाने में भी ये help करता है जो इसकी डोज भाईयो रहती है वो एक लिटर में आप धाई एमल डाले मतलब 20 लिटर पानी में आप 50 एमल इसको डाल सकते है और एक बिगा में आप के दो टैंकिया की जो 20 लिटर की टैंकी होती है मतलब 100 ml से आपका दो बिगा में यूज हो जाएगा और एक जो देशी श्राप का सबसे छोटी पैकिंग आती है वो 180 ml की होती है लगबग 180 की वो पड़ती है तो 180 उसमें एमल होता है तो एक पौवे से आपके दो बिगे तक असानी से आपकी सिप्रे हो सकती है तो दोस्तों आपको मैं फिर से बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या फायदा होता है एक तो जो हमारे पौदे पर कीट होते है कीट नाशे का ये एक अच्छा विकल्प है और वेक्टिरियल बीमारिया जो भी होती है उन पे भी ये कंट्रोल करता है और नए फल और फूल लाने में हेल्प करता है और अगर फूलों में सेटिंग नहीं हो रही है फूल पहले ही सूप जाते है फल आने से पुष्ट करता है और महंगे कीट नाशक जो होते है वो तीन चार सौर पैसे कम नहीं पड़ता है हमें एक भीगा डेड़ भीगा तो और ये उसे बहुत सस्ता पड़ता है और इसके हमारी जो धरती है उसके लिए भी जादा एफेक्ट नहीं रहता है इसका अफर जादा से जादा एक दो घंटे में शराब उड़ जाती है और जो कीट होते है वो सभी नश्ट हो जाते है इसके बहुत सारे फायदे है तो दोस्तों उमीद करेंगे आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे आप हमारे को इंस्टा फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते दिस्क्रिप्शन में म सब्सक्राइब करेंगे यह कोशीश करेंगे कि इस पूरी कोशिश करेंगे तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में ने टौपी के साथि तब लिए धन्यवाद